नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं CTV India news. हम इस समय उपस्थित हैं जनपद लखीमपुर खीरी विकासखंड बिजुआ ग्राम पंचायत यहाँ राजगढ़, जहाँ पे आज tiger दिखा। वो हम आपको घटना स्थल दिखाने का प्रयास करते हैं कि एक ग्रामीण जो है अपने खेत में गेहूं बो रखे हैं, उसी में आज वो जो सेल उल बाटी उटी बनाई जाती है उसी को बनाने यहाँ पे सुबह सुबह आए थे। तभी अचानक गन्ने के पास में यहाँ पे tiger निकला। इसकी सूचना जब उन्होंने वन विभाग को दी तो यहाँ पे जो यहाँ के बाँचर हैं और यहाँ के जो फॉरेस्ट गार्ड मोहित कुमार जी हैं वो आए हुए हैं। वो हम आपको दिखाने का प्रयास करते हैं कि वो घटना स्थल उस जो यहाँ पे पंजे बने हैं tiger के वो देखने गए हैं। वो ये देखकर बताएंगे कि ये tiger के ही पंजे हैं या तेंदुआ के ये पंजे हैं। तो आइए हमारे साथ यहाँ पे जिस वन विभाग से हम जो अधिकारी आए हुए हैं उनसे हम जानकारी लेने का प्रयास करेंगे कि ये ल-, जो, जो यहाँ पे पंजे बने हैं ये किस चीज़ के हैं, तेंदुआ है या tiger है। और उसके बाद भी यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि चारों तरफ ये गन्ना है। यहाँ पे आपको दिखाने का प्रयास करते हैं, भाई पूरा दिखाइएगा यहाँ पे किस तरह से यहाँ पे जो चारों तरफ ये गन्ना है और उसी के बीच में ये गेहूं बो रखे थे और यहीं अपनी जो है सेलें या बाटी डाल रहे थे गेहूं में पानी उनी भरने के लिए। जब लगाया जाता है पानी तो उन्हीं सेलों में ये पानी भेजा जाता है। तो यहाँ पे देखने वाली ये स्थिति है कि यहाँ जनपद lakhimpur खीरी जो है, जो जिला और बिजुआ ब्लॉक, ये चर्चित ब्लॉक है। यहाँ पे लगातार tiger किसी ना किसी ग्रामीण को और आवारा पशुओं को यहाँ पे लगातार tiger अपना निवाला बनाते रहते हैं। और यहाँ देखने वाली ये स्थिति है कि वन विभाग के द्वारा ना ही टाइगरों को यहाँ से हटाया जाता है, ना ही इनको पकड़ा जाता है। ऐसी क्या समस्याएं बनी रही जो यहाँ पे जहाँ भी ये सूचना जब वन विभाग को दी जाती है। अभी कुछ दिन पहले यहाँ पे दो बकरियों को तेंदुए ने अपना निवाला बनाया, तो यहाँ पे जब वन विभाग के अधिकारी थे उनको ये सूचना दी गई, लेकिन वहाँ पे ना ही फॉरेस्टर मौजूद हुए ना ही रेंजर वहाँ पे उपस्थित हुए, लेकिन यहाँ पे बाँचरों को भेजकर उन बकरियों को मिट्टी में दबवा दिया गया। और आज जब यहाँ पे काश्तकार अपने खेत में, जब किसान अपने खेत में जब काम करने के लिए आता है तो यहाँ पे tiger निकलता है। वो tiger देखकर जब यहाँ पे वो भाग लेता है और tiger की निगाहें अगर जो ग्रामीण पर पड़ती तो हो सकता है tiger उसको अपना निवाला बना लेता, लेकिन वो एक लील गाय के पीछे दौड़ रहा था। उसी को लेकर ये ग्रामीण जो हैं आज बचे। तो उन ग्रामीणों से भी हम जानकारी लेने का प्रयास करेंगे कि ये tiger कितने दिनों से यहाँ पे है और लगातार ये tiger इसी गन्नों में रहता है। लेकिन यहाँ पे जब किसी आला अधिकारी को ये सूचना दी जाती है कि यहाँ पे tiger है तो आला अधिकारी, तो आइए हमारे साथ यहाँ पे वन विभाग के अधिकारी हैं, आइए उनसे हम जानकारी लेने का प्रयास करते हैं। ये ग्रामीण ये बता रहे हैं कि यहाँ पे tiger है और इसके जो पंजे बने हुए हैं, तो यहाँ पे जो वन विभाग के अधिकारी आए हुए हैं उनसे हम जानकारी लेने का प्रयास करेंगे ये tiger के ही पंजे हैं या तेंदुए के पंजे हैं। ऐसी क्या समस्याएं यहाँ पे हैं जो ग्रामीण बता रहे हैं ये tiger के ही पंजे हैं। तो हमारे साथ यहाँ पे सर हैं, पहले दादा नाम बताएं।
मोहित कुमार।
अच्छा ये बताइए, यहाँ पे जो आप पंजे घटना स्थल पे आए हैं, यहाँ पे देखे हैं कि ये किस चीज़ के पंजे बने हैं?
ये यहाँ लेपर्ड के पंजे हैं।
अच्छा अच्छा।
लेपर्ड चूँकि ग्राम ये गन्ना जो है, गन्ने के आसपास गन्ने में ही बाहर एरिया में रह रहा, लेपर्ड वैसे भी जंगल में भी किनारे किनारे पे रहता है।
जी।
तो गन्ना मतलब बड़ा है, घास अच्छी, घास के चक्कर में यहाँ पे आया हुआ है। तो घा गन्ने में निकल आता है कभी कभी तो ये जैसे नीलगाय बता रहे हैं कि नीलगाय को दौड़ाया तो नीलगाय जैसे या तो छोटी रही होगी या कुछ और कारण रहा होगा या नीलगाय देख के उसको भाग रही होगी, बस उसी के पीछे पीछे चला।
अच्छा।
लेपर्ड है यहाँ पे ये।
अच्छा।
लोग बता रहे थे टाइगर, लेकिन टाइगर है नहीं यहाँ।
तो सर अब जो है यहाँ पे क्षेत्र में टाइगर आए दिन दिखते रहते हैं, टाइगर भी दिखते हैं, तेंदुए भी दिखते हैं, लेकिन यहाँ पे वन विभाग के द्वारा कोई इनके लिए कोई सुविधाएं ऐसी करी जाएं जो ये जंगल में चले जाएं?
अभी लेपर्ड क्या नाम, टाइगर और लेपर्ड के जो घटनाएं हो रही हैं उसको देखते हुए हमारा गवर्नमेंट ने क्या किया है कि गवर्नमेंट ने तार बाड़ का इंतजाम किया। इलेक्ट्रिक तार बाड़ अभी हमारी लगाई जा रही है, तीन किलोमीटर में पास हो चुकी है। आ, आने वाले पंद्रह दिन के अंदर काम शुरू हो जाएगा उस पर और तीन किलोमीटर तक की तार बाड़ करवा दी जाएगी। अभी तीन किलोमीटर के लिए वापस दोबारा फिर डाला गया है, जितना आती जाएगी उतना मतलब कार कराया जाएगा।
ये जंगल में लगाए जा रहे हैं
नहीं, ये जंगल की बाउंड्री पे लगाई जाएगी जिससे जानवर बाहर ना निकले।
बाउंड्री पे, लेकिन अच्छा, जो जानवर पहले से बाहर हैं उनके लिए क्या सुविधा की जाएगी?
जो जानवर जैसे गन्ना अभी है, गन्ने का सीजन जैसे जैसे ख़त्म होगा जानवर अपने आप वैसे भी बाहर अंदर चला जाएगा और जैसे अंदर जा रहा है फिर प्रयास ये रहेगा कि उससे जब जल्दी जल्दी ये कार्य पूर्ण कर लिया जाए जिससे वापस जंगल से बाहर जानवर ना निकल पाए।
तो हमारे साथ यहाँ पे जो आज देखे हैं, जो बता रहे थे ये टाइगर है, उन खेत वाले जो हैं यहाँ पे वो भी उपस्थित हैं, उनसे हम जानकारी लेने का प्रयास करेंगे कि इन्हों के द्वारा इनके द्वारा ये सूचना दी जाती है कि यहाँ पे टाइगर है। तो पहले दादा नाम बताओ। अच्छा, आपने देखा था कि टाइगर है या तेंदुआ?
अब है मतलब है ऊंचा एकदम तेंदुआ tiger जब तो नहीं है जनता नहीं है कहाँ।
अच्छा अच्छा, आप यहाँ पे क्या कर रहे थे?
बाहों बनाए रहते हैं।
अच्छा, बाटी डाल रहे थे खेत में। तो ये कितने बजे आपने देखा?
लगभग साढ़े छः बजे।
साढ़े छः बजे। फिर वो किधर चला गया?
इधर है गन्ने में फंद गया।
अच्छा, आपने जब यहाँ पे जो वन विभाग को जब सूचना दी तो कोई यहाँ पे उपस्थित हुए थे?
पहले शुरू में शुरू में कोई नहीं आया।
अच्छा अच्छा, चलो अब तो आए। तो आप लगातार हमारे साथ बने रहिए, हम आपको दिखाने का प्रयास करते हैं कि यहाँ पे आए दिन ये टाइगर और ये तेंदुए यहाँ खेतों में टहलते रहते हैं, क्योंकि एक ऐसी समस्याएं बनी हैं, ये जो छुट्टा जानवर हैं इनके पीछे जंगलों से बाहर निकल आते हैं, उसके बाद में यहाँ गांव तक ये ग्रामीणों के घर तक ये टाइगर और तेंदुआ पहुँचते रहते हैं। और यहाँ पे वन विभाग के द्वारा यहाँ पे इलेक्ट्रिक तार जो होता है वो लगाने का यहाँ पे कार्य चालू हो गया है। तीन मीटर ती, ती, कुछ किलोमीटर यहाँ पे जो तार है वो आ चुका है। हुँ? छः किलोमीटर के लमसम में यहाँ पे तार जो है खावा जो जंगल के किनारे साइड में होता है उस पर लगाया जाएगा, जिससे ये जानवर जंगल से बाहर ना निकल पाएँ और ग्रामीणों तक ना पहुँच पाएँ। तो आप बने रहिए, हम आपको पल पल की खबरें दिखाने का प्रयास करते रहेंगे।